Hello friend, this is Alpana Singh. तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम आप सभी लोगों के लिए home science M S second semester का जो हमारा पेपर टू है, निर्देशन एवं परामर्श सिद्धांत, यानी कि principle of guidance and counselling, ठीक है, आप लोग का देखिए पेपर है उनतीस सितंबर को, ठीक है। बहुत सारे लोगों का फ्रेंड्स कमेंट भी आ रहा था कि मैम क्लास लाइए, क्लास लाइए, ठीक है, वीडियो अपलोड करिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आप सभी लोगों के लिए देखिए वीडियो लेकर के आ गए हैं, ठीक है। आज हम लोग फ्रेंड्स केवल टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन करेंगे और हम आप सभी लोगों के लिए फ्रेंड्स कल टॉप हंड्रेड क्वेश्चन लेकर के आएंगे दोपहर में, ठीक है। तब तक के लिए फ्रेंड्स आप लोग इतने क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। और जो लोग अभी तक हमारे चैनल को फ्रेंड्स लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग करते रहिए। चैनल है at the rate learn with Alpana, ठीक है। चलिए हम लोग फटाफट से फ्रेंड्स अपने देखिए फिफ्टीन क्वेश्चन करेक्ट करेंगे। देखिए जो पहला पेपर था फ्रेंड्स वो आप लोग का उम्मीद करते हैं अच्छा गया होगा, ठीक है। और देखिए जो पास होने के लिए आपकी यानी कि जो नंबर होना चाहिए फ्रेंड्स वो तीस से कम देखिए नहीं होना चाहिए, ठीक है। कम से कम आप लोग तीस नंबर तो लेकर के आइए। ओके, क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा और ध्यान से फ्रेंड्स आंसर करिए क्वेश्चन का, एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आप लोग का गलत नहीं होगा। पहला ऑप्शन है आपका परामर्श होता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड जो परामर्श होता है वो कैसा होता है, संकुचित होता है, व्यापक होता है, दोनों होता है, इनमें से कोई नहीं होता है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड जो परामर्श होता है वो आपका संकुचित होता है, ठीक है। राइट ऑप्शन यहाँ पर फर्स्ट होगा आपका। देखिए फ्रेंड्स इसी टाइप से आपके छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछे गए थे आज के पेपर में, लेकिन देखिए जो क्वेश्चन किए गए थे फ्रेंड बहुत ही इजी था, बट यानी जिसकी तैयारी नहीं होगी वो अच्छा से नहीं कर पाया होगा, ठीक है। तो हम चाहेंगे फ्रेंड्स आप सभी लोग कंटिन्यू बने रहिए और जो भी वीडियो फ्रेंड्स अपलोड हो रहा है, बेशक आप लोगों के पास पंद्रह क्वेश्चन है, लेकिन पंद्रह क्वेश्चन को इतने अच्छे तरीके से तैयार करिए कि यदि वो आ जाए तो उसमें से दो नंबर अगर फंस रहे हैं दो क्वेश्चन तो दोनों ही आपके सही हों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, परामर्श की प्रकृति होती है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर पहला ऑप्शन है उपचारात्मक, दूसरा है समस्यात्मक, तीसरा है द्वंद्व, द्वंद्वात्मक, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स जो आपके परामर्श की प्रकृति होती है वो कैसी होती है, तो वो आपकी उपचारात्मक होती है, ठीक है। राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स पहला, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन है कि परामर्श में अनिवार्य होता है, ठीक है, यानी कि जो परामर्श है फ्रेंड्स उसमें क्या अनिवार्य होता है, प्रश्नावली, साक्षात्कार, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड जो आपका परामर्श होता है, ठीक है, उसमें अनिवार्य होता है तो वो आपका साक्षात्कार होता है, ठीक है, यानी कि दो व्यक्ति आमने सामने बैठ करके बातें करते हैं, ठीक है, ये आपके साक्षात्कार होता है, ठीक है, यानी कि जो परामर्श है इसमें साक्षात्कार अनिवार्य होता है, न कि प्रश्नावली। ओके, राइट ऑप्शन आपका सेकंड होगा फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन है, निर्देशन का क्षेत्र होता है। पहला ऑप्शन है संकुचित, दूसरा है व्यापक, तीसरा है निवारणात्मक और चौथा है उपर्युक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड, जो निर्देशन का क्षेत्र होता है वो आपका व्यापक होता है, ठीक है, और जो परामर्श का क्षेत्र होता है वो क्या होता है, वो संकुचित होता है। फ्रेंड्स ध्यान से देखिएगा, आप आज के हमने जो फिफ्टीन क्वेश्चन लिए हैं फ्रेंड्स, बेशक इसमें से एक दो क्वेश्चन फंसने के उम्मीद है, ठीक है, क्योंकि बहुत ही सिंपल साधारण क्वेश्चन लिए हैं फ्रेंड्स, जैसे आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो निर्देशन का जो क्षेत्र होता है फ्रेंड्स वो कैसा होता है, वो व्यापक होता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आज थोड़ा सा वीडियो अपलोड करने में हमें लेट हो गया है, ठीक है, इसके लिए सॉरी, बट आप लोग कंटिन्यू बने रहिए फ्रेंड्स। कल हम आप सभी लोगों के लिए बेहतरीन क्वेश्चंस लेकर के आएंगे। अगला क्वेश्चन है, निर्देशन का दृष्टिकोण होता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड, जो निर्देशन का दृष्टिकोण होता है वो कैसा होता है। पहला ऑप्शन है संकीर्ण एवं अंतर्मुखी, दूसरा ऑप्शन है व्यापक एवं बहिर्मुखी, तीसरा है दोनों और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो निर्देशन का दृष्टिकोण होता है वो आपका होता है व्यापक एवं बहिर्मुखी, ठीक है। राइट ऑप्शन यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। ओके, चलिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं। और देखिए फ्रेंड, जो यहाँ पर संकीर्ण एवं अंतर्मुखी दिया है, ठीक है, ये आपके आ, किसका होता है, ये सॉरी परामर्श का जो दृष्टिकोण होता है वो संकीर्ण एवं अंतर्मुखी होता है, ठीक है। और जो निर्देशन का फ्रेंड्स दृष्टिकोण होता है वो व्यापक एवं बहिर्मुखी होता है। ओके फ्रेंड्स, भूलिएगा नहीं, क्वेश्चन आप लोग याद करिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, कोटेशन है फ्रेंड्स की, निर्देशन का अर्थ है प्रदर्शन करना, इंगित करना, सूचित करना और पथ प्रदर्शन करना तथा इसका अर्थ सहायता देने से अधिक है, किसने कहा है, ठीक है। पहला ऑप्शन है जोन्स, दूसरा है क्रो एंड क्रो, तीसरा है रॉबिन्सन और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड, जो आपका कोटेशन है कि निर्देशन का अर्थ है प्रदर्शन करना, इंगित करना, सूचित करना और पथ प्रदर्शन करना तथा इसका अर्थ सहायता देने से अधिक है, ये कथन किसने कहा है, तो ये आपके जोन्स साहब ने कहा है, ठीक है। राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका पहला हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन है आपका, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है कि साक्षात्कार परामर्श का केंद्रीय बिंदु होता है, किसने कहा है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ये आप लोगों के परामर्श में आ सकता है, ठीक है। साक्षात्कार परामर्श का केंद्रीय बिंदु होता है, किसने कहा है, जॉर्ज एफ मायर्स ने, दूसरा ऑप्शन है क्रो एंड क्रो ने, तीसरा है रूथ स्ट्रैंग ने और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड, जो साक्षात्कार है परामर्श का केंद्रीय बिंदु होता है, ठीक है, ये किसने कहा है, तो ये आपके क्रो एंड क्रो ने कहा है, ठीक है। राइट ऑप्शन आपका सेकंड हो जाएगा फ्रेंड, बहुत ही छोटा कोटेशन है, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। जो परामर्श होता है उसमें साक्षात्कार जो होता है वो केंद्र बिंदु माना जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स ऐसे ही पूछ सकता है कि यानी कि जो साक्षात्कार है वो किसका केंद्र बिंदु है? तो ये आपके परामर्श का है, ना कि निर्देशन का। ओके, तो यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? क्रो एंड क्रो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, देखिए क्वेश्चन है, आधुनिक समय में निर्देशन के मुख्य कितने प्रकार होते हैं? ठीक है, यानी कि आधुनिक समय में निर्देशन के मुख्य कितने प्रकार होते हैं? पहला ऑप्शन है चार, दूसरा है दो, तीसरा है तीन और चौथा है छः। तो देखिए फ्रेंड्स, जो आपके आधुनिक समय में निर्देशन के मुख्य प्रकार होते हैं वो कितने होते हैं? यहाँ पर आपका फ्रेंड्स राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका चार हो जाएगा। ठीक है, देखिए जो आधुनिक समय में निर्देशन के मुख्य प्रकार होते हैं फ्रेंड फ्रेंड्स, ठीक है, ओ सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर फोर नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पर आपका वन मिनट। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन था आधुनिक समय में निर्देशन के मुख्य प्रकार कितने होते हैं, तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए आधुनिक समय में पूछा है, यदि आपसे पूछता है फ्रेंड्स आधुनिक समय में तो ये आपका तीन होगा, यदि केवल आपसे पूछता है निर्देशन के प्रकार कितने होते हैं तो वो आपके पाँच होंगे। ठीक है, ऑप्शन में फ्रेंड्स नहीं है। ठीक है, वो कितने होते हैं? पाँच होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो मुख्य प्रकार तीन है वो आपके वैयक्तिक निर्देशन होते हैं। ठीक है, दूसरा होता है शैक्षिक निर्देशन, तीसरा है व्यवसायिक निर्देशन। ठीक है, और जो दो और होते हैं फ्रेंड्स, एक होता है स्वास्थ्य संबंधी निर्देशन, दूसरा होता है आर्थिक निर्देशन। लेकिन फ्रेंड्स क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से आधुनिक समय में पूछा है, ठीक है, तो राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका option number third is right, यानी कि थ्री होते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। बड़ा क्वेश्चन है थोड़ा सा, ठीक है, चलिए देखिए क्वेश्चन है, परामर्शदाता के गुण होने चाहिए। ठीक है, पहला ऑप्शन है परामर्शदाता के व्यक्तिक योग्यताएँ, जी बिल्कुल सही, यानी कि जो परामर्शदाता होता है फ्रेंड्स उसकी जो व्यक्तिक योग्यताएँ होनी चाहिए उसमें वो होना चाहिए। ठीक है, एक परामर्शदाता के गुण में। दूसरा है प्रभावशाली व्यक्तित्व, यानी कि जो उसका व्यक्तित्व होता है फ्रेंड्स वो प्रभावशाली होना चाहिए, जो कि दूसरों को बहुत जल्दी अट्रैक्ट कर सके। ठीक है, तीसरा ऑप्शन है मैत्रीपूर्ण व्यवहार, यानी कि जो आपका परामर्शदाता होता है फ्रेंड्स वो आपको मित्रतापूर्ण उसका व्यवहार होना चाहिए। और चौथा है उसके अंदर खुद में आत्मविश्वास होना चाहिए परामर्श देते समय, यानी कि परामर्श जो प्राप्ति होता है, ठीक है, सॉरी परामर्श जो प्रार्थी प्राप्ति करता है, ठीक है, जो परामर्श प्राप्त करता है और जो परामर्शदाता होता है उसके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो होगा फ्रेंड्स वो आपका option number fifth is the right हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, परामर्श के सैद्धांतिक आधार मुख्य रूप से कितने वर्गों में विभाजित हैं? ठीक है, आपको बताना है फ्रेंड्स कि जो परामर्श का सैद्धांतिक आधार है वो मुख्य रूप से कितने वर्ग कितने वर्गों में विभाजित है। तो देखिए फ्रेंड्स पहला ऑप्शन है, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है, पहला ऑप्शन है चार, दूसरा है तीन और तीसरा है छः और चौथा है आठ। तो देखिए फ्रेंड जो परामर्श के सैद्धांतिक आधार है ये मुख्य रूप से कितने वर्गों में विभाजित हैं फ्रेंड्स, तो ये आपके चार वर्गों में विभाजित हैं। ठीक है, देखिए जो पहला ऑप्शन, सॉरी, जो आपका पहला होगा, ठीक है, सिद्धांत यानी कि मुख्य जो उसके रूप हैं कितने वर्गों में विभाजित है, तो चार वर्गों में है, ठीक है। पहला जो है वो है प्रभाववर्ती सिद्धांत, दूसरा है व्यवहारवादी सिद्धांत, तीसरा है बोधात्मक सिद्धांत और चौथा है व्यवस्थावादी प्रारूप सिद्धांत, ठीक है। तो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स यहाँ पर आपका फोर्थ हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है परामर्श के सिद्धांत होते हैं, ठीक है, यानी कि जो परामर्श के सिद्धांत हैं वो कैसे होते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला हमारा ऑप्शन है देखिए स्वीकार्य सिद्धांत, दूसरा है अनुकूलता का सिद्धांत, तीसरा है समान विचार का सिद्धांत और चौथा है उपर्युक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो परामर्श के सिद्धांत होते हैं ये आपके तीनों होते हैं, यानी कि स्वीकार्य का सिद्धांत, ठीक है, अनुकूलता का सिद्धांत और समान विचार का सिद्धांत। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका उपर्युक्त सभी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन है व्यक्तित्व विकास के कितने पक्ष होते हैं, ठीक है, व्यक्तित्व विकास के कितने पक्ष होते हैं। पहला ऑप्शन है छः, दूसरा है चार, तीसरा है तीन और चौथा है दो। तो देखिए फ्रेंड्स जो व्यक्तित्व विकास के पक्ष होते हैं वो आपके चार होते हैं, ठीक है। कौन कौन होते हैं, तो वो आपके शारीरिक पक्ष, कौशलात्मक पक्ष, मानसिक पक्ष और पारिवारिक पक्ष होते हैं, ठीक है। ये आपके व्यक्तित्व विकास के चार पक्ष होते हैं, इन्हीं चारों को मिला करके व्यक्तित्व का विकास होता है, ओके, यानी कि शारीरिक पक्ष, कौशलात्मक पक्ष, मानसिक पक्ष और पारिवारिक पक्ष, ठीक है। राइट ऑप्शन फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्या है। देखिए क्वेश्चन है नकारात्मक संवेग होते हैं, ठीक है, आपको बताना है फ्रेंड्स कि नकारात्मक संवेग कौन-कौन से होते हैं। पहला ऑप्शन है क्रोध, दूसरा है भय, तीसरा है ईर्ष्या और चौथा है उपर्युक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड्स जो आपके नकारात्मक संवेग के अंतर्गत आते हैं ये आपके तीनों ही आते हैं, ठीक है, यानी कि उपर्युक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नकारात्मक संवेग के अंतर्गत, ठीक है। क्रोध, भय, ईर्ष्या ये तीनों ही आपके नकारात्मक संवेग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। सभी लोग फ्रेंड्स अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, ठीक है, ताकि सभी लोगों को ऑप्शन, सॉरी, सभी लोगों को हेल्प मिल सके, ठीक है। नहीं तो देखिए काफ़ी लोगों के फ्रेंड्स बैक लग जाएँगे और हम नहीं चाहते हैं फ्रेंड्स कि होम साइंस में किसी का भी बैक लगे, ठीक है, या फिर कोई भी फेल हो, क्योंकि देखिए होम साइंस का श्योर सीरीज नहीं छपा है, बाकी सभी सब्जेक्ट वालों का है, तो वो लोग तो निकल जाएँगे, आप लोग रह जाएँगे, ठीक है। तो हम चाहते हैं फ्रेंड्स सभी लोग पास होएँ, ठीक है। क्वेश्चन है जड़ बुद्धि वाले बालकों का बुद्धि लब्धि कितना होता है, ठीक है, यानी कि जो जड़ बुद्धि होते हैं फ्रेंड्स सबसे मूर्ख होते हैं, ठीक है, उनका बुद्धि लब्धि आईक्यू लेवल कितना होता है, पचास, सत्तर, पच्चीस से ज़्यादा या पच्चीस से कम। तो देखिए फ्रेंड जो जड़ बुद्धि वाले बालक होते हैं उनका जो आईक्यू लेवल होता है वो कितना होता है, तो वो आपका पच्चीस से कम होता है, ठीक है। राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका option number fourth is the right हो जाएगा, ओके।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है, यानी कि आज का ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निर्देशात्मक परामर्श केंद्रित होता है, ठीक है। देखिए जो निर्देशात्मक परामर्श होता है फ्रेंड्स वो किस पर केंद्रित होता है? पहला ऑप्शन है परामर्शदाता पर, यहाँ पर फ्रेंड्स प्रार्थी या फिर प्राप्तकर्ता रहेगा, ठीक है, ये गलत हो गया है, टाइपिंग वाले ही गलत कर दे रहे हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर प्राप्तकर्ता पर हो जाएगा, ठीक है। दूसरा तीसरा है दोनों और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स जो निर्देशात्मक परामर्श केंद्रित होता है वो आपके परामर्शदाता पर केंद्रित होता है, यानी कि जो एक परामर्शदाता होता है परामर्श प्रार्थी को परामर्श प्राप्त करता है, ये उस पर आधारित होता है, यानी कि केंद्रित होता है। कौन? निर्देशात्मक परामर्श, ठीक है। तो राइट ऑप्शन जो होगा फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट होगा फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स आज के लिए हमने अपने फिफ्टीन क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, ठीक है। कल सुबह ही यानी कि दोपहर में, ठीक है, एक या दो बजे के आसपास हम आप लोगों के लिए मैराथन क्लास यानी कि टॉप हंड्रेड क्वेश्चन फ्रेंड्स आप सभी लोगों के लिए तैयार करेंगे, ठीक है। देखिए आप सभी लोगों के साथ फ्रेंड्स हम भी मेहनत कर रहे हैं बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि हमें नहीं पता है किस प्रकार से क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन एक पेपर हो गया है तो कुछ आइडिया मिल गया है, ठीक है, कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स जो लोग अभी तक चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग कर लीजिए। चैनल है at the rate learn with Alpana, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स आप सभी लोगों के कितने क्वेश्चन सही हुए हैं आज के पेपर के, वो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। और जो भी क्वेश्चन फ्रेंड्स हमने अभी तक नहीं बताया है उसका आंसर आज के पेपर का, वो यदि आप लोगों को पता है तो वो आप लोग हमें कमेंट कर बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। अगर नहीं पता है तो कोई नहीं फ्रेंड्स, हम आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास यानी कि कल टॉप हंड्रेड क्वेश्चन के साथ मिलते हैं आप लोगों के साथ फ्रेंड्स। तब तक के लिए धन्यवाद।